मेष राशि बृहस्पति का राशि परिवर्तन वर्ष 2020 को बनाएगा भाग्यशाली। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मेष राशि के बारे में। आने वाला वर्ष 2020 मेष राशि के लिए बहुत ज़्यादा भाग्यशाली और खूबसूरत है। यह समय आपका इतिहास तक बदल देगा। दोस्तों, वर्ष 2019 आपके लिए चाहे जैसा भी रहा हो, लेकिन 2020 आपके सपनों को पूरा करने वाला होगा, क्योंकि बृहस्पति देव की अपार कृपा अब आपको मिलने वाली है। 5 नवंबर 2019 सुबह पाँच बजकर उन्नीस मिनट पर बृहस्पति देव वृश्चिक राशि को छोड़ देंगे और अपनी राशि में धनु राशि में प्रवेश करेंगे। 5 नवंबर से लेकर 20 नवंबर 2020 तक लगभग पूरे एक वर्ष बृहस्पति देव अपनी राशि में होंगे और मेष राशि वालों के लिए आपके भाग्य स्थान से गोचर करेंगे। दोस्तों, बृहस्पति देव का यह राशि परिवर्तन आपके जीवन में वर्ष 2020 में कई तरह की खुशियां लेकर आएगा, क्योंकि बृहस्पति देव आपके भाग्य भाव के स्वामी हैं। बृहस्पति देव आपके नवम भाव के और आपके बारहवें भाव के स्वामी हैं, आपके नवमेश और द्वादश हैं। बृहस्पति देव की अपार कृपा से भाग्य में वृद्धि होगी, जबरदस्त धन लाभ आपको इस समय में प्राप्त होगा और आने वाला यह समय आपको कई तरह की खुशियां देने वाला है, जिनमें सबसे पहले आपके धन में, आपके सुख में वृद्धि होगी। मेष राशि वालों को अब थोड़ी मेहनत में बहुत ज्यादा रिजल्ट मिलने लगेंगे। मेष राशि वालों की किस्मत अब चमकेगी। मेष राशि वालों के विदेशी काम अब बनने लगेंगे। विदेश यात्राएं वर्ष 2020 में मुमकिन है। विदेश से व्यापार करने वालों को बड़ी मात्रा में फायदा होगा। जो स्टूडेंट्स विदेश जाकर शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं या अपने जन्म स्थान से दूर जाने की प्लानिंग कर रहे हैं, उनके काम जरूर बनेंगे। जो लोग विदेश जाकर जॉब करना चाहते हैं, उनके वीजा इस समय में लगेंगे। इस समय में धार्मिक यात्राओं के योग बनेंगे। शिक्षा और ज्ञान में वृद्धि होगी। हर तरीके से किस्मत आपकी आपको मजबूत होते हुए दिखाई देगी और पहले की गई मेहनत का फल अब आपको प्राप्त होगा। दोस्तों, ये सभी काम आपके इस समय में बनेंगे। इसके अतिरिक्त वर्ष 2020 में आप अपने शत्रुओं पर भी जीत दर्ज करेंगे और मुकदमेबाजी में जीत प्राप्त करेंगे। परिवार में बुजुर्गों की सेहत में सुधार आएगा। घर परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे और सुख शांति बनी रहेगी।
दोस्तों, अगर यह जानकारी अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखें।